तो कल हुई सुमित कुमार की फाइट जितर रिजल्ट हमारे अकॉर्डिंग नहीं गया और सियंग गक्चॉय इस फाइट को जीत गया by unanimous decision फाइट को breakdown करने से पहले सुमित कुमार की इस फाइट में positives की बात करें तो सुमित कुमार का cardio काफी अच्छा था और अगर ये fight 5 rounds की होती तो सुमित कुमार 5 rounds भी fight कर लेता Secondly सुमित कुमार की wrestling as a 22 year old kid काफी अच्छी लगी बस problem आ रही थी सियंग गक्चॉय को ground में hold करने की Third positive इस fight से ये मिला कि सुमित कुमार की desire fight करने की और उसकी chin काफी strong लगी सुमित कुमार को इस fight में big punches पड़ें बट स्टिल सुमित कुमार की chin काफी strong थी और give up ना करके वो पूरे 3 rounds forward move किया इस fight को जीतने के लिए अब fight की बात करें तो मैं ये काफी बार बोल चुकाँ कि fighter के लिए one dimensional रहकर higher competition में fight जीतना काफी मुश्किल होता है सुमित कुमार और स्यंगक चॉय की fight में भी same ऐसा हुआ सुमित कुमार take down तो कर ले रहा था बट उसकी ability ओपनेंट को ground में hold करने की और stand up में striking करनी की काफी weak लगी जब सुमित कुमार स्यंगक चॉय को ground में लेके जा रहा था तो स्यंगक चॉय ने पूरी fight में एक बार भी chance ने दिया सुमित कुमार को ground and pound land करने का इस पूरी fight में सुमित कुमार एक hyper aggressive fighter था और सुमित कुमार का ये aggression first round में काम भी किया क्योंकि स्यंग अक्चोय ने ज़रा भी anticipate नहीं किया था कि सुमित कुमार इतना aggressive होके fight करेगा first round में सुमित कुमार के काफी अच्छे takedowns हुए उसके couple of straight punches और jabs भी काफी अच्छे land हुए बट major problem तब आ रही थी जब सुमित कुमार try कर रहा था big overhand right को throw करने की सुमित कुमार इस overhand punch में इतनी ज़ादा power लगा दे रहा था कि जब वो इस punch को throw कर रहा था तो mostly हर टाइम वो disbalance होके गिरने से बच रहा था सुमित कुमार का head भी इतना ज़ादा नीचे चले जा रहा था कि ये एक काफी dangerous position बन जाती है और इसी position से काफी ज़ादा fighters knockout हुए हैं सियंगक चॉय को starting में नहीं पता चल रहा था कि वो इस position की कैसे advantage ले पर जैसे जैसे ये fight आगे बढ़ती रही सियंगक चॉय को पता चल गया कि वो सुमित कुमार के slow stance को counter कर सकता है knee के साथ और इसलिए हमने first round के बाद देखना start किया कि जब भी सुमित कुमार इस punch को throw करके अपने head को नीचे कर रहा था तो सियंगक चॉय try कर रहा था knee land करने की और काफी बारू से success भी मिली इस knee को land करने में एक dipping opponent पर head kick या फिर knee land करना एक perfect option होता है और यही चीज सियंगक चॉय ने इस fight में की अब सुमित कुमार की chin काफी strong थी इसलिए वो knockout नहीं हुआ बट उसकी जगा कोई और fighter होता तो at least वो बुरी तरह से hurt हो जाता क्यूंकि ये knees directly face पर land हो रही थी I think stand up में सुमित कुमार ने over try किया स्यंगक चॉय को knockout करने का और कुछ moments में तो सुमित कुमार literally run करके chase down कर रहा था स्यंगक चॉय को इसी चीज़ की advantage लेते हुए couple of times स्यंगक चॉय ने take down किया सुमित कुमार को इस पूरी fight में स्यंगक चॉय काफी अच्छा कर रहा था अपने distance को maintain रखने का और जब भी सुमित कुमार distance को close करने की try कर रहा था तो स्यंगक चॉय उसे counter करके easily move कर रहा था ताकि सुमित कुमार उसको take down ना कर पाए ये sequence perfect example है ये चीज़ देखने का कि सुमित कुमार entry कर रहा था अपने big over and right से पट स्यंगक चॉय ने इधर distance को maintain रखा जिसकी वज़े से सुमित कुमार ने अपने punch को miss किया और स्यंगक चॉय ने उसे counter किया एक body punch से एक और example देखते हैं जिससे ये बात clear हो जाएगी कि सुमित कुमार को काफी problem हो रही थी distance को close करने की और अपने punch को land करने की इधर हम देख सकते हैं कि सुमित कुमार ने एक big over and punch थ्रो करने की try की बट अगें स्यंगक चॉय ने perfectly distance को maintain रखा और जैसे ही सुमित कुमार ने अपने punch को miss किया स्यंगक चॉय ने एक straight punch थ्रो किया जो land हुआ सुमित कुमार के head पर और इसके बाद intelligent way से स्यंगक चॉय उस position स move कर गया fight से पहले स्यंगक चॉय जानता था कि सुमित कुमार उसे take down करने की try करेगा इसलिए इस पूरी fight में स्यंगक चॉय का game plan था अपने distance को maintain रखकर counter punches को throw करना और leg kicks को throw करना सुमित कुमार को slow down करने के लिए first round में सुमित कुमार की power की वज़ह से स्यंगक चॉय इतना confident नहीं था leg kicks को throw करने में पट first round खतम होने के बाद UFC legend Korean zombie जो उसका course था उसने स्यंगक चॉय को instruct किया कि वो leg kicks को throw करे बिना डरे हुए इसलिए second round onwards हम देख सकते हैं कि स्यंगक चॉय की leg kicks increase हो गई और इन leg kicks की वज़ह से सुमित कुमार को और जाधा problems आ रही थी distance को close करके punches land करने की या फिर takedowns land करने की इस fight को देखने के बाद ये बात clear है कि सुमित कुमार को काफी improvement करनी होगी अपनी striking में और कैसे opponent को ground में hold करके control करना है इस पूरी fight में सुमित कुमार ने काफी कम jabs को throw किया बट जब भी वो jab को throw कर रहा था तो most of the jabs land कर रहे थे स्यंगक चॉय के face पर इसलिए मैं थोड़ा confuse था कि क्यों सुमित कुमार ने jabs को throw करना बंद कर दिया इसके बाद सुमित कुमार straight punches भी throw कर रहा था बट mostly वो straight punches तब ही आ रहे थे जब सुमित कुमार defensive position में था इसके अलावा सुमित कुमार ने wild hook punches को throw किया जो कुछ land हो रहे थे बट mostly ये hooks arms में land हो रहे थे या फिर miss हो रहे थे और last में सुमित कुमार के आते हैं big overhand right punches जो I don't think so एक या फिर दो से ज़ादा land हुए होंगे और उल्टा ये सुमित कुमार को disadvantage में ला रहे थे क्योंकि जब भी सुमित कुमार in punches को throw कर रहा था तो वो इतनी ज़ादा power के साथ in punches को throw कर रहा था कि वो अपने balance को maintain नहीं कर पा रहा था और उसका head काफी नीचे dip down हो जा रहा था अब सुमित कुमार की wrestling की बात करें तो ये मैं starting में ही बोल चुका हूँ कि सुमित कुमार के take downs काफी अच्छे थे बट जादा experience ना होने की वज़ह से ये take downs थोड़े से raw और rough लगे बट main problem इस पूरी fight में यही थी कि take down करने के बाद सुमित कुमार उस position के advantage नहीं ले पा रहा था और सुमित कुमार काफी चल्दी वापिस खड़ा हो जा रहा था तो definitely सुमित कुमार को काफी improvement करने की ज़रूर था ओपनेंट को ground में control करने की इस पूरी fight में हमने देखा कि सुमित कुमार को problem हो रही थी distance को close करने में जिसकी वज़े से उसके पंचिस काफी बार miss हो रहे थे तो अगर सुमित कुमार fight की starting से ही leg kicks को throw करता तो I think थोड़ा easy रहता सुमित कुमार के लिए अपने पंचिस को land करना Also उसको स्यंगक चॉय को chase down करनी की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि स्यंगक चॉय की leg इतनी जादा beat हो जाती कि वो fast move नहीं कर पाता और सुमित कुमार उसको easily take down कर सकता था अब ऐसा नहीं है कि सुमित कुमार ने जरभी leg kicks को throw नहीं किया Round 3 की starting में सुमित कुमार ने काफी अची leg kicks को throw किया बट तब तक वो काफी late हो गया था इन leg kicks से advantage लेने में तो overall tough luck for सुमित कुमार बट हमें यह याद रखना होगा कि सुमित कुमार still अभी 22 years का है सुमित कुमार अभी काफी young है इस sport में तो definitely वो अपनी striking, wrestling and overall game को improve करेगा तो hope यह है कि आने वाले एक या फिर दो सालों बात सुमित कुमार हमें फिर से दिखे इस road to UFC में fight करता हुआ So that's it for today guys अगर आपको वीडियो अच्छे लगियो तो please make sure to like and subscribe मिलते हैं next वीडियो में